स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने home science चैनल में। Good morning, good morning all of you friends. आशा करती हूँ कि आप सभी लोग स्वास्थ्य को लेके बेहतर होंगे, क्योंकि हम हमारा सब्जेक्ट यही है कि पहले हम खुद स्वस्थ रहें, अपने आस पड़ोस को ऐसे स्वच्छता की निगाह से देखें तथा अपनी तैयारी को मोटिवेट करें, आगे बढ़ाएं। तो आइए देखते हैं हम चैप्टर में क्या पढ़ रहे थे। ये चैप्टर हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ से तरह-तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। किसी भी प्रकार से रेशा से लेके, किसी भी प्रकार से कपड़े से लेके, वस्त्र की सब साफ सफाई, सज्जा, धुलाई तथा किस प्रकार से किन किन वस्त्रों द्वारा आ, कैसे हम साफ तथा स्वच्छ रख सकते हैं। ये हमारे रोज के रोजमर्रा के भी जीवन में कार्य करता है। सो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन भी खूब आते हैं। देखिए आयोग यहाँ से क्वेश्चन खूब बनाता है, तो क्लास को जरूर देखिए और टोटल क्लास देखिए, सारे लेक्चर देखिए, कोई भी ना छोड़िए। एक बार और कहना चाहूंगी कि यदि आपको home science से लेके कोई भी चीज के बारे में जानकारी लेनी है या फिर किसी भी तरह का आपको क्वेश्चन पूछना है tgt pgt से लेके, तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, मैं जरूर उसे सॉल्व करूंगी। सो आइए फ्रेंड देखते हैं कि हमें आगे क्या पढ़ना है। ये देख लिए थे हम कि गंदगी हटाना, अर्थात गंदगी किस प्रकार से हटाते हैं और कहाँ जाके आखिरकार गंदगी बैठती है, किस क्रिया को हम गंदगी कहते हैं, इस चीज को हम जाने। क्योंकि यहीं बीच बीच से ही कोई लाइन उठा के ना कि एग्जामिनर क्या करता है, रख देता है ऐसे कोई लाइन, बीस का लाइन गायब कर देगा, फिलअप कर देगा और जो हमें समझ में नहीं आता है। तो थोड़ा सा पीछे का रिवीजन करते हैं। देखिए ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सामान्य दाग धब्बे हटाना जो कि सूती कपड़े के लिए बस दिया गया है। क्यों? बिकॉज अ, कहते हैं कि सूती कपड़ा फ्रेंडली फाइबर बोला जाता है क्योंकि वो सारे मौसम में हमारा साथ देता है, है ना। अर्थात तो उसको ज्यादा हम इस्तेमाल करते हैं, उसे ज्यादा यूज करते हैं, तो उसके बारे में हमें काफी जानकारी होनी चाहिए। और देखिए सबसे पहले आ, कहेंगे ना कि बॉडी से टचेबल कौन सा रेशा होता है, तो यही होता है, कपास होता है आपका, है ना। सबसे पहले हम किस रेशे का प्रयोग करते हैं, तो कपास का ही प्रयोग करते हैं। एनीथिंग, मान लीजिए किसी शादी विवाह में है, कोई और फंक्शन है, देखते हैं ना कोई कोई कपड़े बहुत भारी होते हैं, तो फिर भी हम उसे ऊपर से ही पहनते हैं, लेकिन ये फ्रेंडली रेशा बोला जाता है इसीलिए। तो आइए देखते हैं, इसके साथ ही हमने बहुत चीजें देखे थे, दाग धब्बे हटाने कितने प्रकार के होते हैं, कैसे कैसे हटाते हैं, ऑयल से संबंधित शुष्क विधि, गीली विधि, किस किस प्रकार से हम वस्त्र की सफाई करते हैं। अब यहाँ से हमें डिटर्जेंट के बारे में देखना था। देखिए क्लास यहीं से शुरू होगा। आशा करती हूँ कि आप लोगों को मेरा पढ़ाया जाना समझ में आ रहा होगा। ना समझ में आए, कोई त्रुटि रहे तो कमेंट बॉक्स में उसे भी मेंशन करिए, क्योंकि त्रुटि हर किसी से हो सकता है, है ना। ये नहीं कि मैं पढ़ा रही हूँ तो मुझसे नहीं होगा, मुझसे भी गलती हो सकता है। तो आइए देखते हैं क्या है साबुन तथा डिटर्जेंट, है ना। इसी से तो हम अपने वस्त्र को धुलते हैं। तो देखते हैं कि उसमें है क्या, क्या बताने की कोशिश कर रहा है। धुलाई के कार्य में प्रयुक्त होने वाले सर्वाधिक महत्वपूर्ण तथा आवश्यक सफाई abhikarmak है। यही सब आवश्यक क्या है, abhikarmak है। और किसके लिए, धुलाई के कार्य में प्रयुक्त, धुलाई के कार्य के लिए। और सबसे फर्स्ट नंबर पर abhikarmak क्या आएगा आपका, जल। हमने पहले पढ़ लिया कि जल को भी क्या ले रहा है, abhikarmak के तौर पे ले रहा है, है ना, क्योंकि हमारा क्या है, चैप्टर ही वही है। तो आगे देखते हैं, साबुन तथा डिटर्जेंट अर्थात धुलाई के लिए यह क्या है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण सफाई abhikarmak है। साबुन प्राकृतिक तेलों तथा वसा एवं क्षार से बनाया जाता है। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेता है, निम्न में से साबुन बनाने में प्रयोग होता है। पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया और चौथा हो गया। तो किसे करेंगे, ऑप्शन थ्री इज राइट, है ना। वसा और क्षार दोनों का प्रयोग। आप कभी भी शॉप लगा के दे, देखिए या फिर आ, ये फेस वॉश ही लगाइए, तो देखिए अगर उसमें ऑयल ना पड़ा रहे तो आपके चेहरे पे या फिर आपके स्किन पे वो सॉफ्ट सॉफ्ट लगेगा। सबसे पहले देखिए ये डव साबुन जो आता है ना, डव साबुन, उससे देखिए उसमें कितना ऑयल होता है, वो कुछ ज्यादा ही सॉफ्ट लगता है शरीर पे, है ना। तो उसमें वसा नहीं रहेगा तो कैसे वो आपकी त्वचा को सॉफ्ट बनाए रखेगा, नहीं ना। तो इन चीजों का इन चीजों का प्रयोग होता है साबुन में। आगे देखते हैं और क्या भी होता है, बनाया जाता है। यदि क्षार का अधिक प्रयोग हुआ, है ना, यदि क्षार का अधिक प्रयोग किया जाए तो कपड़े पर साबुन का प्रयोग करते समय वह निकल जाता है, है ना। हम ये डिटर्जेंट है, अब हमारा शॉप ऐसे ही होता है ना। मान लीजिए हम शॉप के बारे में भी साबुन का बात कर रहा है, तो रिन साबुन कैसे होता है, ऐसे ही तो होता है। उस पे क्या होता है, रेड कलर का लिखा होता है आर आई एन, ऐसे ही तो लिखा होता है।
ऐसे बना होता है। अब इसे, इसमें वही कह रहा है कि यदि किसका प्रयोग, डिटर्जेंट क्षार का, यदि इस साबुन में क्षार का प्रयोग ज्यादा है तो जब हम कपड़े पे इस, इसे क्या करेंगे, घिसेंगे ना, जब कपड़े साफ करेंगे, जब कपड़े को साफ करेंगे इससे ना, तो क्या होगा, कपड़े पे ये देखते हैं ना रेशा रेशा जैसा टूट जाएगा। यदि क्षार का ज्यादा प्रयोग, तो आप खुद भी समझ सकते हैं कि उस सॉप में, उस साबुन में क्या है, क्षार का ज्यादा प्रयोग है। कपड़े पर साबुन का प्रयोग करते समय समय वह निकल जाता है। सं, संश्लिष्ट डिटर्जेंट को रसायनों से बनाया जाता है। संश्लिष्ट अर्थात सूखे वाले जो डिटर्जेंट होते हैं उन्हें रसायनों से, रसायन से ही बनेंगे। साबुन तथा डिटर्जेंट दोनों को पाउडर, फ्लेक, बार अर्थात चक्की तथा तरल स्वरूपों में बेचा जाता है। लिक्विड फॉर्म में भी होता है। हम पाउडर में भी इसे डिटर्जेंट को या फिर साबुन को देखते हैं ना, एक तो आपका ये हो गया और एक ये सर्फ का पैकेट आता है, है ना, सर्फ का पैकेट आता है ना, यहाँ से ये सीजर दिया रहेगा कट करने को, तो ये क्या होता है, इस पे लिखा होता है घड़ी, है ना, होता है कि नहीं होता है। ये आपका सर्फ हो गया। और उसी के साथ देखिए कोई कोई क्या होता है, वो फेस वॉश आता है, तो ये भी आपका उसी में आ गया डिटर्जेंट, दोनों पाउडर, पाउडर पाउडर के रूप में भी आ जाता है, फ्लैक बार अर्थात चक्की, वो क्या डिटर्जेंट के रूप में भी आ जाता है तथा तरल रूप में भी। अब ये क्या है, इजी आपका जो इजी का बॉटल लेते हैं तो वो क्या है, वो भी आपका इसी का रूप है, है ना, वस्त्र साफ करने के लिए। तो उसी को बता रहा है। अब यहाँ पे देखिए पाउडर बेचा, जो कि ये आपका किसमें होता है, तरल रूप में, तरल रूप में होता है। प्रयुक्त किए जाने वाले साबुन या डिटर्जेंट की किस्म कपड़े की किस्म, रंग, कपड़े पर जमी गंदगी की किस्म पर निर्भर करता है कि आप किस प्रकार के डिटर्जेंट का, इन सब में से किस डिटर्जेंट का प्रयोग करेंगे, है ना। आपके वस्त्र के रेशे के अनुसार कपास रेशे का है, है ना, कॉटन के रेशे का यदि आपका वस्त्र है तो आप सर्फ का भी इस्तेमाल करिए, ये पाउडर डिटर्जेंट का भी इस्तेमाल करिए। यदि आपका ऊनी है कपड़ा है तो इजी का इस्तेमाल करिए, है ना, उसी चीज को बताया जा रहा है ना। रेशमी कोई कपड़ा है, यदि रेशमी कपड़ा है, रेशमी वस्त्र है आपका, तो आप क्या करेंगे रेशमी वस्त्र को, रेशमी वस्त्र पे क्या करेंगे, <coughs> रेशमी वस्त्र है उस पे कोई इतनी है तो आप क्या करेंगे, शुष्क विधि का प्रयोग करेंगे, शुष्क विधि का वस्त्र साफ करेंगे, है ना। और ज्यादा उस पर यदि कढ़ाई वगैरह है तो आपने ऊपर क्या पढ़ा है कि ड्राई क्लीनिंग करेंगे तब, है ना। इन चीजों को हमें जानना चाहिए और क्वेश्चन यहीं से लेके उठा लेता है, है ना। इजी क्वेश्चन रहता है लेकिन हम समझ नहीं पाते। तो देखिए यहाँ पे साबुन तथा डिटर्जेंट, जो आपका साबुन है डिटर्जेंट, दोनों में एक जैसा महत्वपूर्ण रासायनिक विशिष्टता पाई जाती है। दोनों एक ही टाइप में, बस उसे जमा दिया जाता है और ये क्या रहता है, ये पाउडर के रूप में रहता है। वे सतह पर क्रिया करने वाले abhikarmak होते हैं और सरफेक्टेंट्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सरफेक्टेंट, है ना। दूसरे शब्दों में आपसे पूछ सकता है यहाँ से क्वेश्चन, निम्न का उदाहरण है। अब किसका उदाहरण है? पहला, तो आप जान रहे हैं, जब यहाँ पढ़े रहेंगे इस चीज को तभी तो जानेंगे। बस एग्जामिनर यही काम करता है। देखिए क्वेश्चन थ्री नोट करिए कि सरफेक्टेंट निम्न में से किसका उदाहरण है, तो डिटर्जेंट का उदाहरण है, है ना। किसका उदाहरण है? डिटर्जेंट का। So option number one is right हो जाएगा आपका, है ना। बाकी इसमें खोजते रहिए यदि पढ़े नहीं है तो, फली है कि वसा है कि और ऑप्शन भी कुछ ऐसे ही रखते हैं एग्जामिनर कि ठीक उससे मैच खाता हुआ रहे, है ना। आगे देखते हैं, दूसरे शब्दों में abhikarmak पानी में पृष्ठ तनाव को कम कर देते हैं। इस प्रभाव के कम होने से पानी कपड़ों को अधिक सहजता से डुबो लेता है, है ना। उसके पृष्ठ तनाव को क्या करता है पानी के, ये जो आपका abhikarmak होता है अर्थात जो डिटर्जेंट होता है उसके पृष्ठ तनाव को कम करता है। और जब कम करता है तो आप देखते हैं ना बकेट में, जब, जब ये आपका बकेट है, जब ये आपका ये बकेट है और जब इसमें पानी क्या करते हैं, पानी भरते हैं तो कपड़े को इसमें भिगोते हैं बाल्टी में, तो क्या होता है, जब उसमें डिटर्जेंट डाल देते हैं ना तो देखते हैं कि जितने पे दाब देते हैं वस्त्र ऐसे ही बैठा रह जाता है उसमें। उसी बात को क्यों, क्योंकि वो पानी के सतह को वो कम कर देता है। हम्म, आगे देखते हैं। तथा धब्बों और गंदगी को अधिक तेजी से दूर करता है। देखिए कोई भी कभी भी आप वस्त्र साफ करिए, कोई भी थोड़ी गंदी होके या फिर ज्यादा गंदी होके, क्वेश्चन यहाँ से भी पूछता है कि कपड़े को तुरंत गंदा होने पर तुरंत साफ करते हैं कि दो या दस मिनट के लिए अधिकतम आप भी रख सकते हैं तो और सही रहेगा आपके लिए, क्योंकि उस पर ब्रश नहीं लगाना पड़ेगा आपके, ना ही ब्रश लगाना पड़ेगा, शक्ति का ज्यादा प्रयोग नहीं होगा, है ना, मतलब एनर्जी आपका कम वेस्ट होगा और टाइम अर्थात समय, समय भी ज्यादा नहीं लगेगा, कम समय लगेगा, है ना। तो इन चीजों क्या, यदि आप वस्त्र ऐसे साफ कर रहे हैं, है ना, वस्त्र कोई भी कपड़ा है, आप ठीक है सुबह उठिए, पहले उन कपड़ों को भिगो दीजिए दो घंटे के लिए, एक घंटे के लिए, आधे घंटे, दस मिनट ही भिगोइए, आधे घंटे के लिए भिगो दीजिए, दस मिनट तो टाइम बीतते ही नहीं पता है, आधे घंटे के लिए भिगो दीजिए, देखिए तुरंत हाथ से भी साफ किए बस हो गया, उसमें गंदगी अपने आप निकल जाती है, है ना, गंदगी निकल जाती है ना। तो हमें ज्यादा शक्ति का प्रयोग नहीं करना पड़ता है। तो वही बात यहाँ पे कह रहा है कि धुलाई डिटर्जेंट के सर्फेक्ट तथा अन्य तत्व भी धुलाई के पानी में हटाई गई मिट्टी गंदगी को निलंबित करने का कार्य भी करता है, जिससे वह पुनः साफ कपड़ों पर नहीं जमती। इससे कपड़ों के मटमैलेपन को रोका जा सकता है। और क्यों, आप जब देखिए ऐसे भिगोए हैं ना, अब एक बार अपने घर पे इस्तेमाल करके देखिए कि कपड़ा निकाल लीजिए धीरे से, जो पानी है उस पानी को आप आराम से बकेट में से गिराइए, धीरे धीरे बकेट में से गिराइए और देखिए यहाँ सतह पे ना क्या होगा, गंदगी बैठा होता है, है ना, यहाँ सतह पे जो भी होगा धूल मिट्टी कण वो यहाँ पे बैठा मिलेगा आपको। तो उसी बात को यहाँ पे बता रहा है। आगे देखते हैं, साबुन तथा डिटर्जेंट में कुछ अंतर होता है। अब हम देख लेते हैं कि यहाँ पे अंतर क्या होता है। साबुन में अनेक ऐसे गुण होते हैं जिनके कारण वे डिटर्जेंट की अपेक्षा अधिक पसंद किए जाते हैं। जैसा पहले उल्लेख किया गया है कि ये प्राकृतिक उत्पाद है तथा त्वचा एवं पर्यावरण के लिए हम हानिकारक है तथा त्वचा एवं पर्यावरण के लिए कम हानिकारक है। सॉरी, यहाँ पे कम है, कम हानिकारक है।
क्यों? क्योंकि उसमें देखते हैं ना अब क्या है, एलोवेरा शॉप है, हल्दी चंदन शॉप है, चंदन शॉप है, तरह तरह के ये जैस्मीन शॉप है, तरह तरह की चीजों से बनाया जा रहा है, तो उसमें क्या है, इसमें ये प्रकृति के नेचर का प्रयोग किया ही जाता होगा, है ना, इसमें प्रयोग किया ही जाता होगा। जबकि मिल्क शॉप है तो पता नहीं क्या क्या शॉप है, तो देखिए इन सब में इसका प्रयोग किया जाता होगा। मुझे शायद ज्यादा ना समझाना पड़े, आपको खुद ही पता होगा। लेकिन जबकि डिटर्जेंट है तो डिटर्जेंट के बारे में क्या कह रहा है कि सारा रासायनिक होता है, रासायनिक तत्वों को मिला के बनता है, है ना, जो आपका डिटर्जेंट है। लेकिन जो शॉप है ना उसमें प्रकृति नेचर भी होते हैं शामिल। तभी तो आप अपने पसंद का ब्यूटी, जो भी ब्यूटी का ध्यान, इसका ध्यान रख के आप मंगाती हैं कि मुझे एलोवेरा वाला फेस वॉश चाहिए या फिर शॉप चाहिए, हल्दी चंदन वाला चाहिए, जैस्मीन वाला चाहिए, ऐसे आप कहती हैं ना। तो उसी बात को यहाँ पे बताया गया है। साबुन जैव अपघटनीय होते हैं, है ना। क्या होते हैं साबुन? जैव अपघटनीय होता है तथा हमारी नदियों तथा झरनों को प्रदूषित नहीं करते। सॉप क्या होते हैं? ये हमारे नदियों, झरनों या फिर आखिर पानी कहीं भी स्टोर होके फिर धीरे धीरे जाके बाहर कहीं मिल मिली तो जाता है एक दूसरे से आपस में। तभी तो आजकल नदियां उदियां गंदगी गंदी हो रही हैं। तो ये उन्हें प्रदूषित नहीं करते, जबकि इसके अपेक्षा ये जितने भी डिटर्जेंट आते हैं ये ये उन्हें प्रदूषित करते हैं। दूसरी ओर साबुन कठोर जल में प्रभावी नहीं होते। अब कठोर जल का मतलब होता है ना मृदु जल, कठोर जल। देखिए दो जल होते हैं, मृदु जल, कठोर जल। तो जो मृदु जल होता है ना उसमें आसानी से क्या होता है, यहाँ जगह नहीं है तो ऐसे सुन लीजिए, उसमें आसानी से क्या होता है, डिटर्जेंट घुल जाता है। आपका सॉप आप चेहरे पे चाहे कहीं भी लगाएंगे तो घुल जाएगा, घुल जाता है। लेकिन जो मृदु जल, कठोर जल होता है ना, उसमें <coughs> आसानी से घुलता नहीं है, इसमें आसानी से नहीं घुलेगा। कठोर, और कठोर का मतलब जान लीजिए ना कि ठंडा जल, ऐसे समझेंगे ना तो आपको समझ में आएगा। ठंडे जल को ही क्या कहा जाता है, कठोर जल। आप कोई भी साबुन अ, ये बर्फ वाला पानी लेकर देखिए, उसमें डिटर्जेंट डालिए, देखिए वो झाग नहीं देगा। जबकि आप गर्म पानी में भी अगर नॉर्मल तो छोड़ ही दीजिए, नॉर्मल तो आप रोज यूज कर रही हैं, गर्म पानी में भी अगर साबुन, ठीक उसके अकॉर्डिंग हम कह रहे हैं, है ना, इसके अकॉर्डिंग कह रहे हैं कि यदि आप गर्म पानी में वही डिटर्जेंट डालिए ना, तो देखिए झाग बकेट पूरा भर जाता है, झाग झाग हो जाता है ऐसे बकेट में, होता है ना इस्तेमाल करें तो उसी को कहा जा रहा है। यदि आप ठंडे पानी में किसी वस्त्र को धुल रही हैं ना, तो आपके लिए कठिनाई होगा, कठोर जल उसे कहते हैं, और और वो प्रभावी नहीं होगा कि आप उस कठोर जल में भिगो दीजिए ना तो आधे घंटे में नहीं साफ होगा, जबकि गर्म पानी में थोड़ा गुनगुना में, अब ये नहीं कि खौलते पानी में, गुनगुने क्योंकि वस्त्र भी के रेशे भी तो ऐसे कमजोर से हो जाते हैं, तो जो गुनगुना पानी की है ना, आधे घंटे के लिए यदि उसमें डालिए तो देखिए इन तीनों चीजों की आपकी बचत होगी। ब्रश लगाना नहीं पड़ेगा, शक्ति की बचत होगी, समय की बचत होगी, आपकी एनर्जी कम वेस्ट होगी, है ना। तो यहाँ पे देखिए कठोर जल में प्रभावी नहीं होता है, उसी को बताया गया, परिणाम स्वरूप अव्यय होते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि वो जो कठोर जल होता है वो ठंडे जल के बारे में बात कर रहा है। साबुन की एक और कमी यह भी है कि यह संश्लिष्ट डिटर्जेंट की तुलना में कम समय होता है, कम सक्षम होता है। अब आप मान लीजिए आपको खुद ही पता होगा, आप ये सॉफ्ट से यदि कोई वस्त्र साफ कर रहे हैं तो वो ज्यादा साफ होगा या फिर डिटर्जेंट से साफ होगा, तो डिटर्जेंट से होगा ना, तो इसमें समझाने की कोई जरूरत ही नहीं है। आगे देखते हैं, तथा कुछ समय बाद इसकी साफ करने की क्षमता समाप्त हो जाती है। डिटर्जेंट का एक अतिरिक्त लाभ यह है कि उसे सफाई में प्रत्येक कार्य के लिए तथा विभिन्न प्रकार की मशीनों में प्रयोग हेतु विशिष्ट रूप से अनुकूल <laughs> किया जाता है। अब आप देख लीजिए, यदि आपके घर पर सर्फ है तो आप तरह तरह के काम कर लेती हैं, कपड़ा धुलने का भी काम कर लेती हैं, और मान लीजिए कभी मान लीजिए किचन का वो विम बार खत्म हो गया तो आप उससे भी बर्तन साफ कर लेती हैं, बर्तन साफ कर ली, फर्श की धुलाई कर रही है तो चलो इजी सॉरी लाइजॉल खत्म हो गया या फिर फर्श वाले जो भी आइटम है वो खत्म हो गए, तो वो पता चले कि सर्फ ही घोल के चलो उससे ही हम फर्श साफ कर लिए। कोई मशीन है गंदी है पुरानी हो गई है, कोई बच्चों का टॉय है, कोई आपके किचन का चीज है, भाई को, को डब्बे वगैरह जो भी है साफ करने हैं, तो आप सर्फ का प्रयोग कर लेती हैं। उसी बात को यहाँ पे कहा गया है कि सर्फ का अधिकतम आप प्रयोग कर लेंगे, लेकिन क्या सॉफ्ट से आप करते हैं? कभी वस्त्र तो धुल धुल लेती हैं, लेकिन क्या आप किसी चीज को इससे साफ करेंगे? क्यों? क्योंकि उससे ज्यादा आपके हाथ को खराब करता है वो, है ना। क्योंकि आपके हाथ हाथ के जो फिंगर होते हैं, जो हाथ के फिंगर होते हैं वो क्या होंगे, वो इससे टचेबल रहेंगे सॉफ्ट से, तो आपके स्किन को खराब करेगा। हम्म तो इसीलिए अर्थात ज्यादा किसका प्रयोग किया जाता है, क्वेश्चन यदि पूछ ले कि किस आ, किसे ज्यादा प्रयोग किया जाता है, तो डिटर्जेंट को प्रयोग किया जाता है, है ना। क्लास अच्छा लगा होगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिए। नेक्स्ट अगले क्लास में हम देखेंगे कि धुलाई की विधियां, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन उठ जाता है। तो देखिए धुलाई की विधियां हम नेक्स्ट अगले क्लास में देखेंगे। फ्रेंड्स क्लास हल्के में ना लिया करिए, सरसरी निगाह से जरूर सारी क्लास को देखा करिए। सो फ्रेंड्स तब तक के लिए नेक्स्ट अगले लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।